सच बताएं हम अपने लिए नहीं कर रहे हैं हम केवल आपके लिए कर रहे हैं कि आपकी बेटी साक्षी ना हो जाए हम इसलिए कर रहे हैं कि अब हमारे मंदरों पर सौमनात है जैसा कभी दुबारा हमला ना हूँ हम इसलिए कर रहे हैं कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे जीते जी उन माबाप से पूछना जिनके बच्चे घर छोड़कर डूसरे मजहब में चलेंगे जिनकी बेटियां घर से भाग गए कस्मीरी बंडतों को भगा दिया यहीं दिल्ली में यमना के पास पागस्तानी हिंदू है सरनार थी उनको रहने के लिए निवास नहीं है लाइट नहीं है उन उसके पास जब जाओ और पूछो के वहाँ पागस्तान में क्या हाल था उनकी बेटियों को छोटी छोटी बच्ची यों को उठा लिया गये तेरा तेरा साल की बच्ची को उठा ले गए और हम नहीं चाहते हैं कि हमारे भारत में तुम लोगों की बेटियों के साथ ऐसा हो सिर्फ हिंदुत्य की बात और सनातन की बात हम इसलिए बोलते हैं छमा करना जो पुलिस में भी हैं उनके उपर भी कितने हमले कहां कहां नहीं हुए बंगाल में हमने चाहते हैं लोट कर हमारे राष्ट के इन शिपाहीयों के उपर कोई उओगली उठाए इसलिए हम हिंदुत्य की बात करते हैं इसलिए हम सनातन की बात हमें कोई सौक नहीं चड़ा है न हमें यस्पाना न हमें सम्मान न हमारी कोई पार्टी है कि हमें राजनीती करनी है हमें कौन सी राजनीती करनी है हम तो तुम्हारे लिए बोल रहे तुम्हारी आने वाली पीडी के लिए बोल रहे तुम्हारे लिए जी रहे बरना हमारा दर्वार अच्छा खासा चलना है दर्वार में कोई कमी नहीं हम तो professionally life जी लेंगे जादा परिसान होंगे professionally life जी लेंगे अपना दर्वार लगाएंगे बस अपने आराम से लहेंगे न लेने माधों का न देना माधों का लिकिन क्या इससे राष्ट का भला होगा क्वा दें हम तुम्हारे लिए जी रहे इस वीडियो को जरूर तुम से प्राक्थन है तो तुम्हारे अंदर अगर जमीर है जागो हम यह नहीं कहते तुम सपोर्ट करो हमारी तुम्हें जहां जो करना वो करो लेकिन हां बात जब सनातन की आ जाए तो प्लीस चुप मत बैठेना इसलिए बाइकोट करना ही पड़ेगा बिना उसके काम भी नहीं चलेगा जो एंसा चलाए और जो एंसा करे उसको देखना उसके पंडालों में जाना बंद कर दिया जाए अब बाबर का देश नहीं रगुबर का देश है यार बेफिजूरी हमने राम के लिए इतने साल कोट में माथा पच्ची की भगवान कृष्णी की पूजा नहीं खुल कर कर पा रहे राम की यात्राओं में पत्थर लग रहे पाल घर में संतों को पत्थरों से पीट-पीट कर बरबरता निर्दैता से मार दिया जाता और लोग कहते तुम चुप बैठो और हाँ हमारे बोलने से तुमारे जैसी राम केबल मोबाइल चलाने से भारत हिंदु राष्ट नहीं बनना है तुम्हें आबाद उठानी पड़ेगी और जैसे को तैसा जबाब देना पड़ेगा तुम्हें घर से बाहर निकलना पड़ेगा क्योंकि हम कोई राजनेता नहीं है कि तुमने ताली पीटी और बोट दिया हम चले गए हम सनातन के सिपाई हैं जब तक तुमारे अंदर जुनून और जोस नहीं भर देंगे जब तक तुम्हें सडकों पर तूफान मंदिनों में भीड सडकों पर तूफान चाहिए हमें र प्रदेश में हिंदू अल्प संख्यक हो गए यूपी में भी हो जाओ भारत में भी हो जाओ तो अगर नहीं ऐसा चाहते हो तो आओ चाहते हो तो ठीक है तुम्हारी एक्षा है हम तो बोल सकते हैं नहीं चाहते हो तुम्हारे अंदर जमीर है हमारे पूरवजों ने राम के लिए अपने प्राण त्यागे हैं भारत के लोगों तुम्हारे पूरवजों ने संस्कृति और संसकार भारत को बचाने के लिए ब कि दूसरी बात भारत में 80% सनातन हिंदू रहता है बीस पर्षंट अन्न मजहब के और बीस पर्षंट जब अन्न मजहब के हैं तुम्हारा यह हाल है कि तुम अपनी बात नहीं बोल पा रहे हैं जिस दिन तुम 50% से नीचे आ जाओगे घरों में नहीं रह पाओ और कोई भड़काओ बात नहीं है बहुत ही जगाने वाली बात हो इसके बाद अगर किसी को बुरा लगे तो छमा करना हम तो देखो जगाने आएं जगाने की बात करेंगे बुलो जैसी आराम तो कौन-कौन तयार है ऐसे लोगों को जबाब देने के लिए ऐसी खबर जो भी चला रहा है कौन-कौन जबाब देगा आज ही पका पका चलो देखते हैं